Hello everyone, welcome back to my channel homebakerburhanpur. मैं आकांक्षा आज आपके लिए लेके आई हूँ एंगेजमेंट स्पेशल केक। ये केक ऑर्डर का है, एंगेजमेंट का है, तो आप डिज़ाइन को पूरा देखिए। मैंने आपको इसमें बहुत अच्छे टिप्स और ट्रिक्स भी बताई है। तो ये अपने फ्लावर्स देखे होंगे जो मैंने रखे हैं, ये फ्लावर्स से हम डेकोरेट करने वाले हैं। केक को मैंने बीच में से कट करके रखा था, अब मैं इसकी सोकिंग कर रही हूँ। सोकिंग करने के टाइम आपको प्रॉपर चेक करना है कि केक प्रॉपरली सब जगह से सोक है कि नहीं। तो आप हैंड से भी चेक कर सकते हो और आप अगर ज़्यादा बनाओगे केक बार बार तो आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए मैंने बेबी पिंक कलर का क्रीम बनाया है। क्रीम का टेक्सचर देखिए आप, बहुत स्मूथ क्रीम बनी है। तो ये कैसे फेंटना है इसका भी वीडियो मैंने डाला है यूट्यूब पे, तो आप इसे चेक कर सकते हो। तो ब्लू सॉरी स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का केक है, तो हमने ये स्ट्रॉबेरी क्रश डाला है। इसके साथ में चोको चिप्स का फ्लेवर जाएगा, तो इसमें हम चोको चिप्स भी डालेंगे। तो देखिए मैं अब क्रश स्प्रेड कर रही हूँ, तो इसमें होल क्रश है। तो देखिए आपको छोटे छोटे दाने भी दिख रहे होंगे जो कि होल क्रश होने के कारण है। अब थोड़े से चोको चिप्स डालूँगी और सेकेंड लेयर को सोक करके फिर मैं इस पर प्लेस करूँगी। तो ये जो एंगेजमेंट का केक है ये ऑर्डर का है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो इसको कुछ यूनिक बनाना है, तो मैं प्रयास करूँगी इसको यूनिक बनाने का। फ्लावर्स का डेकोरेशन के साथ में कैसे यूनिक बनाना है ये मैं सोच रही हूँ। देखते हैं कैसे बनता है केक। तो आपको ये वीडियो मैंने फास्ट फॉरवर्ड में करके रिकॉर्ड करके आपको बताई है, ताकि एडिटिंग में मैंने इसे फास्ट फॉरवर्ड करा है, ताकि आपको वीडियो बहुत कम टाइम में आप देख सको, क्योंकि बड़ी बड़ी वीडियोस देखना लोगों के पास में टाइम कम होता है तो लोग बड़ी वीडियोस नहीं देख पाते। तो आप इसे प्रॉपर सीखना हो आपको तो स्लो मोशन में करके देखिए, तो आपको और ज़्यादा समझ में आएगा। मैंने टॉप कवर करने के बाद में मैं साइड्स कवर कर रही हूँ केक की। तो देखिए जब मैं साइड्स कवर करती हूँ, आपको अगर घर बैठे केक सीखना है, केक कैसे बनाना है ये सीखना है, तो आपको बस ये करना है, जो भी मैं वीडियो प्लेस करती हूँ, जो भी मैं वीडियो पोस्ट करती हूँ, उन वीडियो को आपको स्लो मोशन पे देखना है। तो आपको मेरी हैंड्स मोमेंट में कैसे नाइफ़ चला रही हूँ, पैलेट नाइफ़ को कैसे घुमा रही हूँ, टर्न टेबल कैसे टर्न कर रही हूँ और क्रीम को कैसे फेंटने के बाद में क्रीम का टेक्सचर कैसा है, ये सब चीज़ें आप अगर स्लो मोशन में देखोगे वीडियोस तो आपको दिख जाएगी। तो देखिए अब मैंने साइड्स कवर कर लिए, अब मैं एजेस कवर कर रही हूँ, एजेस शार्प कर रही हूँ। तो जब तक के केक पूरा प्लेन नहीं हो जाता तब तक के मैं केक को प्रॉपर करने की कोशिश करूँगी कि बहुत ऐसे स्मूथ दिखे और प्लेन दिखे, कोई भी लाइंस केक पे ना हो।
ये प्रयास में मैं हूँ अभी। तो ये सब हो जाने के बाद में मैं डेकोरेशन की तरफ जाऊँगी। तो जब भी आप एंगेजमेंट का या कोई भी Wedding cake बनाते हो तो क्रीम का इस्तेमाल कम करिए। बस आपको साइड्स कवर करनी है कि टायर ना दिखे, कि अपने बीच में से कट कराए, ये चीज़ें ना देखें दिखे, इसलिए आपको क्रीम लगानी है। ज़्यादा क्रीम आप नहीं लगाओगे क्योंकि Wedding cake हमेशा टू या थ्री लेयर के होते हैं जिसमें हम क्रीम कम यूज़ करते हैं। तो आपको इन सब चीज़ों में क्रीम कम यूज़ करना है और बेस मतलब कि ब्रेड जो होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करना है। और लोगों को वैसे भी क्रीम थोड़ा कम पसंद आता है, भले बच्चों को थोड़ा ज़्यादा पसंद आए पर आ, आ, बड़े लोगों को क्रीम थोड़ा कम पसंद आता है। तो उस हिसाब से आपको सब सोच के केक बनाना है, कस्टमर के हिसाब से कस्टमाइज़ करके। होम बेकर को ऑर्डर सबसे ज़्यादा आने का रीज़न यही है क्योंकि हम कस्टमाइज़ केक बनाते हैं, बेकरी में एक जैसे केक बनते हैं, तो कस्टमाइजेशन हमें कस्टमर के हिसाब से होना चाहिए। तो इसलिए अब मैं इसका प्रॉपर आइसिंग कंप्लीट करने के बाद में, फिनिशिंग प्रॉपर देने के बाद में मैं इसके ऊपर डेकोरेशन करूँगी। एंगेजमेंट थीम का केक है और ये सरप्राइज़ केक है जिनके एंगेजमेंट है उनके लिए, तो उनकी सिस्टर ने ऑर्डर करा है। तो आप वीडियो पूरा देखना। ट्रिक यही है, स्मॉल टिप मैंने जो आपको शेयर करी है कि जब भी आप Wedding cake टू या थ्री टायर के बनाते हो तो आपको केक में बहुत कम, बहुत ही कम क्रीम लगाना है। ओनली कि केक कवर हो जाए इतना, अपना डेकोरेशन नोटिस हो इतना। अब हम केक को प्रॉपर कवर करने के बाद में हम इसे शिफ्ट करेंगे बेस पे। बेस पे शिफ्ट करने के बाद में मैं इसका डेकोरेशन करूँगी। Wedding cake को या engagement cake को ब्यूटीफुल बनाने के लिए एक स्मॉल टच बहुत ज़रूरी होता है। जो इस फील्ड में अच्छे खासे उतरे हैं उनको पता है कि वो स्मॉल टच कैसे देना है। ये कुछ प्लानिंग से नहीं आता, ये अपने बस हम जब बनाते हैं तब आ जाता है। जो आर्ट होता है वो अंदर से आ जाता है, उसके लिए कोई प्लानिंग नहीं करनी पड़ती या पता नहीं, कभी-कभी हम कस्टमर को भी नहीं बता पाते कि हम कैसे केक बनाने वाले हैं, तो वो केक बहुत ब्यूटीफुल बनता है। जब भी आप ये केक बनाते हो, जब आप इसे प्लेस करते हो बेस पे, तो बहुत स्लोली इसे प्लेस करो, बहुत हड़बड़ी में मत करना, क्योंकि केक प्लेस करते टाइम, केक उठाते टाइम वो गिरने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो बहुत स्लोली ये सब प्रोसेस करनी है। अब मैं टॉप और बॉटम मैंने कवर करी है लेस से, ये नॉन इडिबल लेस है। प्लस मैंने दो रोज़ लगाए हैं ये। ये रोज़ यहाँ पे मेरे सिटी में, बुरहानपुर में बहुत ज़्यादा महँगे मिलते हैं। पच्चीस रुपये का वन रोज़ है। और ये जो मैंने आगे छोटे छोटे वाइट कलर के जो फ्लावर्स है, उसको यहाँ पे जिप्सो बोलते हैं। तो मैंने ये जिप्सो लगाया। ये भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलते हैं। अगर फ्लावर डेकोरेशन है तो आप फ्लावर की कॉस्टिंग समझ के फिर केक की ऑर्डर करना। अगर आपके सिटी में फ्लावर सस्ते मिलते हो तो आप इनका केक का रेट कम कर सकते हो। मेरे सिटी में फ्लावर्स के रेट ज़्यादा है, इसलिए मेरा रेट थोड़ा ज़्यादा है, ताकि फ्लावर की कॉस्टिंग मैं इसमें गिनती हूँ। अब मैं एंगेजमेंट रिंग के लिए एंगेजमेंट की मैंने छोटी सी एक प्लेट बनाई है जिस पे रिंग रखने, रखी जाएगी तो मैं वो प्लेस कर रही हूँ। अब मैं टैग प्लेस कर रही हूँ। आप ये टैग के पीछे वाइट कलर का जो देख रहे हो ना, ये निकालना मैं भूल गई, पर आप हमेशा जब भी आप केक बनाओ, सबसे पहले ये टॉपर का जो पीछे का पोर्शन है ब्लैक ब्लैक के पीछे वाइट वाला, वो निकालना याद रखना। वो खाना या खाने में जाना ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो ये भी आप हमेशा याद रखिए कि आप वो निकाल ले। मैंने ये निकाला था, बाद में उसे निकाल के मैंने निकाला था, रखते टाइम मेरे ध्यान में नहीं था। तो आपको मेरी वीडियो कैसे लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताओ, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। आपके फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर करो। अगर किसी के एंगेजमेंट है तो प्लीज़ मेरे केक को रेफ़र करो अगर आपको डिज़ाइन पसंद आई हो तो। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.